पावर जेनरेशन पठी आजे आपड़े ट्रांस्मीशन औने डिस्टिबिशन वी से अभ्याज पर चूँँँ तो जनरेटिंग जे स्टेशन हाथा जिनके आपड़े हाईड्रो, यूक्लियर आपधा जे जनरेटिंग स्टेशन आंदर जे पावर उत्पन थाई छे तेने उ प्राइमरी ट्रांस्मीशन औने वीजू छे डिस्टिबिशन तो ट्रांस्मीशन ना अंदर पन बे भाग पड़े छे एक छे प्राइमरी ट्रांस्मीशन औने वीजू छे सेकेंडरी ट्रांस्मीशन ते वीजरी ते डिस्टिबिशन ना बे पाठ होई छे प्राइमरी डिस एने तेकेंडरी डिस्टिवीशन तो हवे आपड़े जोसू, प्राइमरी ट्रांस्मिशन कोने किया मा आवे छे, तो सवती पिला, जे जनरेटिंग स्टेशन ना अंदर, जे पावर जनरेट करा मा आवे छे, एटले कि जे पावर आपड़े 11 के वी जनरेट करी। तो यहां तमें जोई सको छो, कि आ जे जनरेटर जे, एज जनरेटर दिवरा, आपड़े के 11 के वी जनरेट करी। आ उच वोल्टेजने, अती उच वोल्टेजना अंदर, ट्रांस्मिश्ट करवाना घणा बदा फाइदा छे, जेमके उच वोल्टेजना काराने, करंट घटे करंट घटवा थी, आपड़ों आई स्क्वेर आ लोस सु थाई जाई छे, उचो थाई जाई जाई छे, अने करंट नी किम्मत घटवा थी, अंडगतर नी साइज मा सु थाई जाई छे, घटाडों थाई जाई छे, जनरेटर द्वारा, जे 11 के वी जनरेट थाए जहा छे, एने step-up transformer द्वारा step-up करामा आवे छे केटला मा 220 kV, 132 kV, 400 kV, जेवा अती high voltage मा उत्पन करीने अने आपड़े आट transmission line द्वारा एने क्या लई जवामा आवे छे receiving station नांदर लई जवामा आवे छे तो आजे line जे छे एने primary transmission line तरीके ओड़क हमा आवे छे अहीं आगर receiving station नांदर step-down transformer मार फते आजे 220 kV जे छे एने 66 kV नांदर step-down करवामा आवे छे आजे 66 kV जे छे एने line 1, line 2, line 3 मार फते अहीं आगर receiving station नांदर लई जवामा आवे छे जेने आपड़े सू क्यवामा आवे छे secondary transmission line तरीके ओड़क हमा आवे छे अने अहीं receiving station नांदर आ 66 kV नू 11 kV नांदर step-down transformer पते सू करामा आवे छे step-down करामा आवे छे ले 66 kV नू आपड़े सू कर्यू 11 kV नांदर step-down कर्यू छे साना द्वारा step-down transformer द्वारा हवे यहां गड़े आपणने 11 kV जे step-down करेला जे छे 11 kV नी line 1, line 2, line 3, line 4, अने line 5 मारफद है आपड़े ग्राम्य अने सहरी विस्तारों आंदर pole-mounted substation मरहेला distribution transformer ने आपपामा आवे छे अने आ 11 kV network वाड़ी line ने आपणने सुक्यामा आवे छे primary distribution तरीके ओड़खामा आवे छे आ primary distribution 3 phase 3 wire एटले के 11 kV ना उपर करवामा आवे छे तो आ जे तमने line जोवा मड़े छे ने सुक्यामा आवे छे primary distribution line तरीके ओड़खामा आवे छे हवे यहां जे 11 kV वाड़ा फिडर ना छेड़े distribution प्रकार ना delta star connected step down transformer रखामा आवे छे तो आ जे ट्रांसफरमर आपड़ो असे इके वो असे delta star प्रकार नों असे अने आना द्वारा आपड़े 11 kV नू केटला मा step down करशू 440 volt ना अंदर step down करवामा आवे छे अने आ जे 440 volt जे छे ए जिमके 11 वप्रास माटे आपड़े 440 volt नो 3-phase सप्लाई अने जिमने लाइटिंग लोट नो वप्रास नो उप्योग हो एवा ग्राहको ने आपड़े 230 volt नो सप्लाई लाइन मार्फते आपपामा आवे छे अने आ लाइन आपड़े ओवरेड के अंडर ग्राउंड केबल लाइन द्वारा वापर आए छे जेने आपड़े सु क्योवामा आवे छे सेकेंडरी डिस्टिविशन तरीके ओड़क्वामा आवे छे आजे आखो डायग्राम छे जे जेन्दरेशन, ट्रांस्मिशन अने डिस्टिविशन नो सिमेटिक डायग्राम दर्सावियो छे हावे वल्टेज ना मुल्ये ना आधारे छे लाइन ना नाम पड़े छे एमाची लो वोल्टेज, मिडियम वोल्टेज, हाई वोल्टेज, एन एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज तो लो वोल्टेज कोने केवामा आवे छे तो बस सो पच्चास वोल्ट करता वधारे नो होई तेवा वोल्टेजने आपने लो वोल्टेज तरीके ओडखिये छिए मिडियम वोल्टेज 650 वोल्ट करता वधारे नो होई तेवा वोल्टेजने आपने मिडियम वोल्टेज तरीके ओडखिये छिए हाई वोल्टेज 33 केवी करता वधारे नो होई तेवा voltage ने आपडं़े high voltage तरीके उड़किये छे 33 KV अत्वातो 33000 V Extra High Volt E H T Extra High Voltage जे छे 33 करता वधारे होई तेवा voltage ने आपडं़े Extra High Volt तरीके उड़किये छे Practical फिल्मा वपराती सामान्य लाइनों नीचे मुझस्वछे तो सवुथी पेली 220 वोल्ट नी लो लाइन ने आपड़े लो टेंशन लाइन तरीके ओड़ खौमा आवे छे एटले 220 अथा तो 220 वोल्ट नी जे पन लाइन जे छे एनने लो टेंशन लाइन तरीके ओड़ खाई छे 440 वोल्ट नी मिडियम वोल्टेड लाइन जेने पन आपड़े केवी ओड़ खे छे लो टेंशन एटले के ल्टी लाइन तरीके ओड़ खौमा आवे छे 11 kV नी high voltage line जेने आपड़े high tension एटलेके HT line तरीके उड़खामा आवे 66 kV, 132 kV, 220 kV, 400 kV, 765 kV नी अती उच voltage line ने आपड़े extra high tension line तरीके उडखिये छी अने extra high tension जे line ना जे आ voltage जे दर्शा आविया छे ए आपड़ा primary transmission तरीके उडखाई छे किले primary transmission voltage तरीके उडखामा आवे छे AC power distribution, AC power distribution ना start part पड़े छे, 1 छे, feeder, 2 छे, distributor अने 3 छे, service line तो आपड़े 1 by 1 बधावी से जोसू, हवे feeder कोने के हमाँ आवे छे, एटले के substation माथी pole mountain distribution transformer द्वारा वधारे load ने requirement वाड़ा उध्योगिक तेमच commercial ग्रहाकों ने जे conductor द्वारा 11 केवी नो supply पूरो पाड़वामा आवे छे, तेने अपड़े feeder तरीके उडखामा आवे छे तो अहीं आगर जे 11 के वीजे छे, 11 के वीजे एक आ feeder ने अपपामायू छे, औने वीजू आ feeder ने अपपामायू छे, के जेने वधारे load नी requirement होई तो आने अपड़े feeder तरीके उडखे छे, feeder ना अंदर कोईपण प्रकारनों टेपिंग लेवामा आवतु नथी, एटले के feeder ना प्रत्यक बिंदू पर केवो मडसे एक सर्कों वीज प्रवा वहे छे, औने आ feeder अंडर ग्राउंड का तो ओवर हेड प्रकारना होई सके छे, औ आपड़े feeder नी जे size जे छे, एकोना पर आधार राखे छे, एमाथी पसार्तता वीज प्रवा ना मुल्य पर आधार राखे छे, हवे आपड़े जोईए distributor, तो distributor कोने क्या मा आवे छे, अहिया तम्हें आकरूती में जो A थी B, B थी C, C थी D, D थी E, औने E थी A, आ जे छे A, लाइन distributor दर्सामा आवी छे, एटले के आजे बदा छे A, B, B, C, C, D, D, E, औने A, E, आ बदा सुचे distributor लाइन छे, आजे distributor जे छे, distributor मा थी अलग अलग सुचे आजे छे, एस service line लेवा मा आवे छे, आ service line लेवा मा आवती होवा ना कराने, तेना विवित बिंदुन उपर एमा थता voltage drop ना अधारे नकी करवा मा आवे छे, अने अहीं आगण, आजे B, अने जे E point दर्सावियो जे छे, एने आपने distribution transformer तरीके ओडखे छे, अने त्या थी, आपने 3-phase 4-wire system, 3-phase 3-wire system, अने single-phase 2-wire system ध्वारा, आपने सुचरामा आवे छे, पावर ने distribute करा माटे वाप पर ये छे, एले के service line अथा तो service main कोने के हमा आवे छे, के distributor माथी ग्रहाकोना energy meter सुधी, overhead के underground प्रकार नी जे line खेचे हमा आवे छे, तेने service main तरीके ओडखामा आवे छे, हवे, 3-phase AC system ना अंदर, 2 प्रकार नी system छे, 1 छे, 3-phase 3-wire system, अने बिजू छे, 3-phase 4-wire system, तो अहीं अहीं आगर अपणे जो सु, 3-phase 3-wire system, तो अहीं आ तमें जोई सको छो, के आ जे छे generating station छे, तिया थी, आ जे transformer जे छे, ए generating transformer द्वारा, एटले के, एनी primary सु असे, star मा असे, secondary सामा असे, delta मा, अहीं आगर सु करामा आवे छे, step up करामा आवे छे, जे generated voltage जे छे, एने step up करामा अहीं आगर आजे voltage ने transmit करामा आवे छे, अने अहीं आगर जे substation जे छे, एने receiving substation तरीके उड़ोखामा आवे छे, अहीं आजे substation ना उपर, जे transformer वापराई जे छे, एने आपड़े delta star तरीके उड़ोखे छे, एटले के primary एनी delta connected हसे, अने secondary एनी star connected हसे, तो आ जे system जे छे, एने 3-phase 3-wire system तरीके उड़ोखामा आवे छे, केम, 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 यहां, तौन फेस छे, अने 3-phase 3-wire, wire भी केटला छे, तौन छे, एटले आ system ने आपड़े 3-phase 3-wire system तरीके उड़ोखे छे, औने आ जे टावर जे छे, एने HVAC, एटले के high voltage AC transmission line तरीके उड़ोखामा आवे छे, आजे छे, ए 3-phase 4-wire system छे, 3-phase 4-wire system ना अंदर, अहीं आगड़ छे, प्राइमरी जे तमने जोहां मड़ से, एसु हसे, डेल्टा कनेक्टेड हसे, अने सेकेंडरी छे, ए स्टार कनेक्टेड हसे, एटले स्टार ना अंदर, आपणने R, Y, B, तौन फेस, अने एक, छे, आपड़े जे, डिस्टिबिशन ट्रांस्पर्नोर सबस्टेशन जे छे, एसु करसे, 11 केवी माथी 440 ना अंदर सु करसे, step-down करसे, एनी प्राइमरी जे छे, एकेवी असे, डेल्टा कनेक्टेड असे, अने सेकेंडरी सु असे, स्टार कनेक्टेड असे, तो स्टार न एक न्यूटरल, एटले के, 1, 2, 3, अने 4, एटले के, 3-phase, 4-wire सिस्टेम आपणने जोहां मड़े छे, आ 3-phase, 4-wire सिस्टेम नो फाइदो ए छे, कि जारे, आपड़े 3-phase ग्रहाकोंने जारे सपलायापो होई, तो आपड़े R, Y, B, 3-phase, अने एक न्यूटरल आपता, अई या एक फेज, एक न्यूटल, एक फेज, एक न्यूटल, आ प्रकार नू आपड़े लाइन आपी सकिये छे, तो आने आपड़े 3-phase 4-wire सिस्टेम तरीके उडखवामा आवे छे, अहिया जे आपड़े आकुरुदीमा जोहां मड़े छे, एस सिंगल फेज 3-wire सिस्टम छे, अहि सिंगल फेज, केटला वायर नी सिस्टम छे? 3-wire, एक फेज आ बीजो फेज, औने एक न्यूटल, एटले के 3-wire, एटले के Single-Page 3-wire सिस्टम तरीके आने उडखवामा आवे छे, एक फेज ने न्यूटल, कोने आपड़े मा आवे छे, सिंगल फेज ना जे ग्राह को छे, अने बीजो फेज अने न्यूट्रल एसा ने आपपामा आवे छे स्रीट लाइट माटे आपपामा आवे छे तो आ जे सिस्टम जे छे एने सिंगल फेज थ्री वायर सिस्टम तरीके आपड़े ओड़किये छी ये अजे तमने आकरुती जु़ा मले छे एंटरकनेक्टेट ग्रीड सिस्टम नी छे इंटरकनेक्टेट ग्रीड सिस्टम को ने क्या मा आवे छे ज्यारे फीडर मेंडरीह में अत्वा 2 करता वधारे सबस्टिशन द्वारा सप्लाईवा आप्पामा आवे तो तेने internet connectivity grid system तरीके उडखूमा आवे छे तो यहां तमें जोई सको छो आ फीडर जे छे एने एक अत्वा एक करता वधारे सब्स्टेशन द्वारा सुका प्रवामा आवे छे सप्लाय आप्पामा आवे छे तो आना द्वारा जे बंती आ सिस्टम जे छे एने आपड़े इंटरकनेक्टेड ग्रीड सिस्टम तरीके अगर कंटिनेस पावर नी सप्लाय जोती होई तो आ इंटरकनेक्टेड ग्रीड सिस्टम द्वारा आपड़े कंटिनेस पावर सप्लाय आपी सक्ये छे एटला माटे आ जे छे एने आपड़े इंटरकनेक्टेड ग्रीड सिस्टम तरीके ओड़के छे अहीं आगर जो एक ड विजा डिस्टिबिशन सबस्टेशन द्वारा आपड़े कंटिनिस सप्लाई जे मेट्रो सिटी जेछे एने पूरी पाड़ी सक्के छे तो आज ये सिस्टम छेन आपड़े साना तरीके ओड़के छे इंटरकनेक्टेड ग्रीड सिस्टम अथ्वातो ग्रीड फिडर पावर ने ट्रांस्मिशन अने डिस्टिबिशन कुरा माटे जे विवीत प्रकार न ओवर हेड लाइन ना अंदर जे एसेसरीज वप्राई जे छे एनो आपड़े अभ्यास कर सू तो सौथी पेला छे एमा छे थांबलो तो आजे तमने जोवा मड़े छे एनक सू क्यों मावे छे थांबलो थांबलो जे छे ए विवीत प्रकार ना मट्रियल माथी बनाव माँ आवे छे एक तो होई छे आर्सीसी नो अने वीजू होई छे स्टील प्रकार नो तो हवे आपड़े जो ये कि अलग-अलग प्रकारना थाम्बला तो हिया आकरुदीमा तमने भीवित प्रकारना पोल्स एटले के थाम्बला तमने जुवा मड़े छे आज ये थाम्बलो जे छे एने आपड़े आर्सीसी पोल्स तरीके उड़खे छे आर्सीसी एटले के रेन्फोर्स सिमेंड कॉंग्रीट आज ये था स्केवी सुधीनली लाइन माटे आपड़े स्टील पोल वापड़ी सकीए चीए एना अंदर आ जे ठामलो जे छे एन्ने टूबिलर टाइप तरीके उडखामा आवे छे तेमा नीचे थी लाइने उपर सुधीना अंदर तमें जोई सको छो के अलग अलग तण के चार प्रकार तो अहिंआनो व्यास अलग छे आ व्यास अलग छे अने आ व्यास अलग छे आ थामला नो उप्योग स्ट्रीट लाइट पोल तरीके ठाई छे एटले स्ट्रीट लाइट ना अंदर आपड़े जोई सके कि आपड़े आ प्रकार नो ट्यूबिलर प्रकार नो थामलो जोवा म पोल टावर तो स्टिल पोल टावर जे छे ए एक्स्ट्रा हाई टेंशन लाइन अने हाई टेंशन लाइन माटे उप्योग करवाम आवे छे आजे थाम स्टिल टावर जे छे ए गेलवेनाईस आयन माथी बनावामा आवे छे अहीं आगर आजे स्टिल टावर जे छे एमा बिये दर्सावियो छे अन्य आ जे श्टील टावर जे छे एक्स्ट्रा हाई टेंशन अन्य हाई टेंशन एटले के HT आने EHT लाइन माटे वापरों मा आवे छे आ जे भाग जोव मडे छे एनसु क्यों मा आवे छे क्रोस आम तरीके ओड़क्वामा आवे छे ओवर हेड लाइम मा इन्सिलेटर ने पकड़ी राखवामा आटे सु उपराई छे क्रोस आम वपरों मा आवे छे क्रोस आम ए गेलवेनाइस आयन अथवा तो फाइबर रेन फोस्ट प्लास्टिक एलेके एफर पी मा थी बनावमा आवे छे अने आजे क्रोस आम जे छे ए थामला ना उपर क्लेंप द्वारा फिट करवमा आवे छे क्रोस आम मा उपपर नो आजे भाग जे छे एमासू होई छे, होल होई छे जहाँ आगड़सू फीट कराम आवे छे, आजे इंसुलेटर जे छे यहने फीट करामा आवे छे एटले के आपने एक्जाम मा पूछाए के क्रोस आमनो उप्योगसा माटे थाई छे तो ओवर हेड लाइन ना अन्दर इंसुलेटर ने पकड़ी राखवा माट्या क्रोस आम वप्राई छे हवे जे नेक्स्ट एसेसरीस जे छे एनने आपने लाइन इंसुलेटर तरीके ओड़ाखवा मा आवे छे तो आ लाइन इंसुलेटर जे छे ए पिन टाइप इंसुलेटर होई छे सेकल टाइप इंसुलेटर होई छे सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर होई छे स्ट्रें इंसुलेटर दर्शावियो छे, पीन टाइप इंसुलेटर जे छे, इना अंदर सिंगल पीन, टू पीन अने थ्री पीन टाइप इंसुलेटर एवा तोन भाग पड़े छे, तो सिंगल पीस जे टाइप जे छे, ए 11 केवी माटे वपराई छे, अने टू पीस अने थ्री पीस ट સામાં આવય કરવમાં આવે. અને અહુયા આગળ તમને આ જે ભાગ જોઓ મળે છે એને આપણે चे एटले के ज्यारे लाइन काट हुने सार्प पड़ांक लेती होई ते जग्याए आपणे या सेकल टाइप नों इंसुलेटर वापर ये छीए अहिया जे आक्रुती मा तमने जोवा मड़े छे एछे सस्पेंसन टाइप इंसुलेटर सस्पेंसन टाइप इंसुलेटर जे छे एक रोसाम औने कंडक्टर नी वच्चे जोड़ामा आवे छे सस्पेंसन टाइप इन्सूलेटर जे छे 67 कवी गर्ता वधर वोल्टेग लाइन माटे वबबर आमा आवए छे आहिया अगर जे यह डिस्क दर्सा मा आवी छे ऑडिस्क नी केपैसेटी होई छे यह डिस्क नी केपैसेटी 11 केवी नी होई छे तो अहिं आगर तमें जोई सको छो के अहिं आगर नंबर ओफ डिस्क लेके 4 डिस्क दर्सावी छे तो आनी केपेस्रेटी जे छे A44 केवी छे अहिं तमने जे आकरुती मा जोवा मड़े छे एछे सिलिकॉन रबर इंसुलेटर सिलिकॉन रबर इंसुलेटर ना फाइदाए छे के ते ओक्सेडेशन अवरोधक छे तेमाज तेना पर अल्ट्रा वाइलेट रेडियेशन नी कोई असर थती नथी तेमाज वातावारण नी असर थती नथी चीनाई माटीना जे इंसुलेटर जे अबड़ेवापर एछे एना कमपेर नांदर आनी मेकेनिकल जे स्ट्रेंथ होई छे इकेवी होई छे वधारे होई छे तेमाज आनो वजन केवु होई छे हलकु होई छे एटले आ फाईदाना कारणे हवे सिलिकोन रबर इंसुलेयटर जेछे एट ट्रांस्मीशन औन्य रिष्टिविशन मा वधारे प्रमाणमा उप्यो करवामा आवे छे आजे आकुरुतिमनाज जी मेंत उवा मडे छे एछे स्ट्रेंड इंसुलेटर स्ट्रेंड इंसुलेटर जिया लाइन वणांक लेती होई अथ्वादो लाइन नी सरु आतनी स्ट्रिंग मां के छेली स्ट्रिंग ना उपर अतिसे टेंशन लागे छे अने जे थी स्ट्रिंग जे छे एक बाजसू रहे छे खेचाईली रहे छे आवस्तु जे छे एने निवाराण करा माटे स्ट्रेंड प्रकारना इंसुलेटर नो उप्योक करा मां आवे छे आजे स्ट्रेंड प्रकारना इंसुलेटर जे छे ए सस्ट्रेंड प्रकारना इंसुलेटर जेवू जोई छे परन्तु ते जे छे ए होरिजन्टल प्रोजिशन जोडवав मा आवे च्छे। सस्पेंजन प्रकारना इंशुलेटर निजे एकसिस हती। एकेवी हती। वर्टिकल पोजिशिण हती। अने, आजे प्रकार को इंशुलेटर जे छे ए reported को अरिज Saints चे Não आउड़ जोड़वा मा आवे छे। टेंसाइल स्ट्रेंद्ध वधरामाटे घणी वखद बे स्ट्रेंद इन्सूलेटर ने पैरललमा जोडी ने टेंसायल स्ट्रेंद्ध जे छे ए वधरामाँ आवे छे पुरुती माचे तमने जोवा मडे छे एजे छिएई प्री इंसुलेटर जे छे आ इंसुलेटर नों उप्यो डायों My Heart आना आपीवग नान काराणे जि लिकेज करन जेछे एे रथ मा वहत अशु ukasajte अटकी जाई छे तो आजे इंसुलेटर ये छे लिकेजाख पनर सितक सिसाग परुपस माते कि लिकेज करनी छे उर्थ मा जत Спर्य फ़ियाएछ enormally फिरक्रमस श्रूपस स्टे earningsulator चे स्टे earningsulator नो जे 1 छेडों छे ये स्टे टाइटनर द्वारा जुड़ों हमावे छे औने ए थामलामा claim । पड़ेसू करामावे छे fit करामावे छे आ जे छे ये जे छे श्टे wire आ श्टे wire जेवापरामा आवे छे ए 8 swG नो होई छे स्टे इंसुलेटर जे छे, एनो बीजो छेडो जे छे, ए जमीन ना अंदर सिमेंट कॉंक्रेंट नू फांडेशन करीने जोइंट करवामा आवे छे, स्टे इंसुलेटर जे छे, एने जमीन थी तोण मीटर करता वधारे उचे ये फीट करवामा आवे छे, तमने आकरुतिमा स्टील रेन्फोर्स्ट। एल्यूमिनियम कंड़क्तर नी ओछे टेंसाइल स्टेंथ नी खामी दूर करा माटे जेवापर ये छे, ये छे SCSR कंड़क्तर। अहीं आगड, आतमें जोई सको छो, कि आ जे बाहर ना भाग मा जे छे, एमा सु छे, एल्यूमिनियम छे, अनि आ अंदर नो जे भाग छे, एमा अंदर स्टील कोर बना आमा आवे छे, आना काराने सुथ है छे, कि जे कंड़क्तर जे छे, एने टेंसाइल स्ट्रेंथ सुथ है जे वधी जाई छे, आजे स्टील तार जे छे, ए हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ पूरी पाड़े छे, जे कार्बन स्टील माथी ड्रोन करेला गेलवेनियस आयर माथी बना आमा आवे छे, एटला माटे आ जे कंड़क्तर छे, एने आपड़े सी एसर कंड़क्तर तरी के अहीं आक्रुतिना अंदर आपने जोवा मड़े छे केडल गाड्रिंग गाड्रिंग एटले सु के इनकेस भावा जोडू सोड सर्किट के अन्य कोई कारण सर लाइव वायर जे छे ए तूटीने जो जमीन पर अड़ी जाए जेना कारणे सुथाई छे दूरघटना सर जाई छ अथवातों केज गाड्रिंग जो आ परकार नी जे रचना चे हैने केज गाड्रिंग तरीके ओड्खाये छे आज जे रचना तुमने इयां थी आमझणी जोवा मडंने चेड्रल गाड्रिंग तरीके kaikki जहाड़ी जेवी रचना करी अनienna आ ज्याडी सेवी रचना गरी अन् जारे विध्वित प्रवापसार्था सर्कृट ब्रेकर सुधाय छे ट्रिप थे जाए छे अने लाइन सुध जाए छे डिस्कनेक धेट थे जो आसू छे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करे छे और यहां जे दर्सावी छे ए छे अर्थवायर अवे अर्थवायर कोने क्यों मावे छे कि जारे कोई कारण सवर इंसुलेटर लिग थाए अथा तो थामला साथे जे पंड मेटल एसेसरीज जोड़ाई छे जिमके क्रोस आम छे क्लेंप छे नडचtes थे बोल्डा फे गाडरींग छे इव गीरे मेटल एसेसरीज नूक जे दबान जेछे ए लाइन वोल्टेज जेटलू थाई जाए घे तो हियां आक्रिति मादर साल जे क्रोस आम छेछे आ क्लेंप छे आगाडरींग छे आ दरेग जी एसेसरीज जेछे एने अर्थ वायर द्वारा अर्थिंग आपवामा आवे छे, औने अर्थ माटे जे वायर वप्राइजे छे, ए आट थी 10SWG नो GI वायर वापवामा आवे छे, तेना द्वारा जेटली पन मेटाल एसेसरीस जे छे, एने बंडिंग करीने थामलानी पेरललमा नीचे उतरमा आ छो, आ HVDC ट्रांस्मिशन लाइन माटे नीचे, हालना अंदर आपणा जे कन्वेंशनल पावर प्लांट चे छे, इमा DC पावर नू जनरेशन थतु नथी, जो आपणे DC ने ट्रांस्मिट करवा होए, HVDC, एटले के हाई वोल्टेज डिसी ट्रांस्मिट करवा होए, तो आ रेक्टिफायर सब्स्टेशन उभू करे छे, जे रेक्टिफायर सब्स्टेशन द्वारा सु करा माव चे, आ जे उच हाई वोल्टेज जे AC जे छे, एन उसु करा माव से, DC मा रुपांतर करा माव से, हवे आ जे DC जे छे, या ट्रांस्मिशन लाइन द्वारा HVDC ट्रांस् कासे एटला माटे आ जे सिस्टम जे छे एकेव छे कोंप्लिकेटेट छे अने वधारे खर्चाड छे तो आ हाथी तू गाया DC सिस्टम अचे तू आपने जे पावर नो जन्रेशन करिये छे एने ट्रांश्मिषन करा माटे आपने काथो AC अने DC सिस्टम नो उप्योग करिये छे तो आज दरेक शिस्टम जे छे एनना केटला क फाइदा छे औने केटलाक गेर फाइदा छे तो आपड़े सवधी पहला जोए के जे ट्रांश्मीशन लाइन छे तो घणावर्सो पहला ज्यारे थाईरिस्टर अने IGBT एटले के इंसुलेटेज गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर नी सोध नती थेई त्यारे AC पावर नूँ DC पावर मा रुपांतर करूँके वहतु खुबज खर्चाड़ हतु अने मर्या दितरेंज माहतु परन्तु हवे ज्यारे LTT एटले के लाइट ट्रिगरिंग थाईरिस्टर अने ETT एटले के इलेक्ट्रिकली ट्रिगरिंग थाईरिस्टर ना काराणे आपडे जे DC जे छे एने बल्क मात्रामा सु करिये छे पावर नू ट्रांस्मिशन करू सरण थाईउ छे एग्जाम्पल तरीके जे 400 MVA केपेस्टी सु दी AC पावर नू DC पावर मा रुपांतर करू सु थाईउ छे सहलू बनी सक्यू छे एटला माटे हवे आपडे जे DC ट्रांस्मिशन लाइन जे छे तेनों उप्योग वध्वा लाग्यो छे तो हवे आपडे जोसू DC ट्रांस्मिशन जे छे अथ्वा तो जिने आपडे HVDC high voltage DC ट्रांस्मिशन जे लाइन छे एना फाइदा जोसू HVAC एटलेके high voltage AC ट्रांस्मिशन लाइन अने HVDC एटलेके high voltage DC ट्रांस्मिशन लाइन ना कमपेर मा HVDC ना फाइदा सु छे तो HVDC जे लाइन छे एमा मात्रा बेज कंड़क्टर नी जरूर पड़े छे एटलेके HVAC जे ट्रांस्मिशन लाइन छे इमा तौन कंड़क्टर नी जरूर पड़े छे समान वर्किंग गोल्टें माटे केबल ना इंसूलेटर पर था तो पोटेंशल जे स्ट्रेस जे छे ए AC नी कंपेर माँ DC माँ क्यों होई छे ओछो होई छे DC ट्रांस्मिशन लाइन ना अंदर लोस्तूस आई छे खुब जोच जाई चे सा कराने केंके DC माँ फक्त ने फक्त रजिस्टर न गूर्धर माँ छे एटलेके इंडक्टन्स अने केपेसिटन्स जेवा नकारात माँ गुण धरम नो हुआ ना कराने ओर ओल एफिसेंसी सु होई छे एनी वधारे होई छे कोनी कंपेर माँ AC नी कंपेर माँ DC नी system नी एफिसेंसी कीवी होई छे वधारे होई छे लामबा अंतर उच वल्टेज एटले के हाई वल्टेज जे DC जे छे ए ट्रांस्मीट करामा आवे तो AC नी कंपेर मासू पड़े छे आपणने सस्तू पड़े छे एटले के HVDC हाई वल्टेज DC ट्रांस्मीजन छे ए लामबा अंतर माटे के उचे सस्तू छे DC transmission line नूँ voltage regulation खुब स्तार गोई छे, केम केमा inductance अने capacitance नो गूर धर्मा होतो नथी एना काराणे voltage drop एटले के IR जे drop जे छे, एसु धाई छे, घटे छे AC सिस्टम ना अंदर उच voltage ना उपर कई effect जोओ माड़े छे, skin effect जोओ माड़े छे अने DC ना अंदर कीण effect होती नथी, एटले सुधाई छे, के जे conductor माटे जे आपड़े cross section area जे छे, इनो पूरे पूरे उप्योग थाई सके छे कीण effect कोने क्यम आवे छे, के जे आपड़े conductor जे छे तो conductor ना वच्चे ना भाग माथी current क्यो उपसार थाई छे, उचो पसार थाई छे औने या जे surface डेके बाहारनो जे भाग छे, एमा थी current क्यो उपसार थाई छे, वधारे पसार थाई छे तो आ जे छे एना काराणे सुझाई छे कंड़क्टर ना जे पूरे-पूरा क्रोस सेक्षन एरिया नो सुझाई छे उप्यक थतो नथी आ असर ने आपड़े स्कीन इफेक्ट तरीके ओडखे छी DC transmission लाइन ना अंदर सुझाई छे कोरोणा नी असर ओची थाए छे एटले के communication जे लाइन छे अमाँ disturbance गटी जोचे कोरोणा नी असर ओची थाय तो communication लाइन ना अंदर disturbance गटे छे HVDC जे छे टरांसमिशन ए HVAC transmission नी कपेर ना अंदर के भी जग्या रोके छे ओछी जग्या रोके छे डीसी सबस्टेशन नुझे इंस्टोलेशन अने मेंटेनेंस के उछे अगरू छे डीसी सिस्टम मान छे गेर फाइदा तो कोमेटीशन मर्यादना कारणे डीसी उच वोल्टेज जनरेट करवा सक्या नथी एटले के आपणे उच वोल्टेज माटे डीसी जनरेट करवा के उचे सक्या नथी डीसी जनरेटनों पावर रेटिंग वधार होतु नथी वधुमा वधु केटलू होई छे 5 मेगा वोल्ट जेटलू होई छे तो आ डीसी नासू छे गेर फाइदा छे अवे इलेक्ट्रिकल पावर यूटिलाइजेशन एसी मा धाई छे एटले के एसी जनरेटन स्टेशन पर वधाराना कन्वर्टर स्टेशन अने रिसीविंग स्टेशन ना उपर इन्वर्टर स्टेशन स्थापपा पड़े छे जे सिस्टम ने माटे सू छे वधारे खर्चाराने कोंप्लिकेटेड बनावे छे त्या मत्येनूं कंट्रोल अले रिसीविंग इन्वर्टर स्टेशन जेवू स्थापव पड़े छे केमके कंवर्टर जे AC उद्फिया छे अनू DC मारूपाitzer करसे औने ADC ने आपड़े HVDC ट्राँशन राइन द्वाएनो च्छी त्रान्समीट करसí अने कंट्रोल ने रेग्डेशन एनु अगरू थाई जाई छे DC नो जे वोल्टेज चे छे एने आपने स्टेप अब का तो स्टेप डाउन करी सकता नथी तो आएके नो गेर फाईदो चे छे के ट्रांस्मीशन माटे उच DC वोल्टेज ने स्टेप अब के स्टेप डाउन करी सकता नथी हवे जी आपने जोसू एसे ट्रांस्मीशन लाइन ना फाईदा आने गेर फाईदा जोसू तो हाल मा आपने जोईए छे के पावर जन्रेशन फ्याया पची एनू ट्रांस्मीशन अने डिस्टिबिशन इमूताफागे सामा थाई छे एसी मार थाई छे तो पिलो फाईदो प्रैक्टिकली उच्छ पावर रेटिंग एटले के 220 MV अने उच्छ वोल्टेज रेटिंग 22 केविया ना एसी जन्रेटर द्वारा एसी पावर जन्रेट करी सकाई छे एटले के ना कराने सुधासे प्रती किलो वोट अवर एनर्ज उत्पाद नो जे खर्च जेछे एसु थाई जसे ओछो थाई जसे एटले आ एनो सुछे फाई दो छे उत्पन थेला हाई वोल्टेज ने वधू उच वोल्टेज ना अंदर सरड ताथी सु करी सकाई छे स्टेप अप करी सकाई छे जेमके आपणे 11 केवि करिया छे एने 400 केवि ना अंदर स्टेप ट्रांसफर्वर द्वारा स्टेप अप करी सकाई छे वोल्टेज ने अप करी सकी छे, साना द्वारा, ट्रांस्परमर द्वारा, तो, AC सिस्टम ना अंदर, step up, अने step down करू, क्या हूँ छे, सरड छे, AC सबस्टेशन नुँ इंस्टोरेशन आने maintenance भी, क्या हूँ छे, सरड छे, एटले के तेने install करू, अने तेने maintenance करू, DC नी compare मा क्या हूँ छे, सरड छे, ह ADC ना अंदर फक्त BIR नो requirement होई छे, एटले के तिया गड आबदो खर्च क्यों होई छे, ओछ होई छे, compare to AC Skin effect, inductance, capacitance, वगेर एनना गून ना काराने सु थाई छे, के तेमा voltage drop, एटले के जे IR जे ड्रोब जे छे, AC थाई छे, वदे छे, एना काराने सु थाई छे, loss थाई छे, अने सिस्टम नी efficiency सु थाई जाई छे, ओछी थाई जाई छे, AC transmission लाइननों construction जे छे, DC transmission लाइननी कर, compare मा क्यों होई छे, complicated होई छे, एटले के वधु गुच्वडा भरी होई छे, DC ना अंदर कोरोनानी असर थाथी नथी, अने AC transmission लाइन माजे छे, के कोरोनानी असर थाई छे, तो आज ए छे, AC and DC ना गेर फाइदा हता, जेना माथी objective question ना अंदर पुछाता होई छे,